नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने बालों के लिए बिना केमिकल्स का शैम्पू आसानी से घर पर ही कैसे बना सकते हैं। आज के समय में हर इंसान बालों की समस्या से परेशान ही रहता है, चाहे वे गंजापन हो या फिर बालों में रूसी की समस्या। इस तरह की समस्या से निपटने के लिए लोग कई तरह के हेयर ट्रीटमेंट्स का सहारा भी लेते हैं, लेकिन निन्यानवे प्रतिशत मामलों में उन्हें सफलता नहीं मिल पाती है। इसके पीछे का कारण केवल यह नहीं होता है कि उनका ट्रीटमेंट सही तरीके से नहीं होता है, इसके पीछे और भी कई कारण होते हैं, जैसे कि खान पान और लाइफ स्टाइल। आज के समय में लोग अपने बिजी स्केड्यूल के कारण ना तो हेल्दी डाइट ले पाते हैं और ना ही अपनी नींद पूरी कर पाते हैं। इन सब चीज़ों का उनके हेल्थ पर भी काफ़ी बुरा असर पड़ता है। उनके शरीर में ज़रूरी पोषक तत्वों की कमी होने लग जाती है। इन सब चीज़ों का साफ असर उनकी सेहत और बालों पर भी देखने को मिलता है। हालांकि कुछ लोगों में बालों का झड़ना या फिर गंजापन अनुवांशिक भी होता है, लेकिन कुछ मामलों में लोग घरेलू नुस्खों की मदद से अपने बाल झड़ने की समस्या को रोक सकते हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि घरेलू शैम्पू की मदद से कैसे बालों को टूटने या फिर झड़ने से रोका जा सकता है। साथ ही यह घरेलू शैम्पू आपके बालों को खूबसूरत और घना भी बनाएगा। दोस्तों दोस्तों आपको मैं बता दूं कि यह एक आजमाया हुआ नुस्खा है और कई मामलों में कारगर भी साबित हुआ है। तो चलिए जानते हैं इस शैम्पू को बनाने की जानकारी। इसकी जानकारी जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। इस हर्बल शैम्पू को बनाने के लिए दोस्तों आपको ज़रूरत होगी 50 ग्राम बीज निकला हुआ रीठा, 50 ग्राम सूखा आंवला, 50 ग्राम ही शिकाकाई और 50 ग्राम दाना मेथी के। सबसे पहले तो इन सभी वस्तुओं को मिलाकर रात भर पानी में भिगो दीजिए, फिर सुबह इसे 15 मिनट उबाल लीजिए। ओके, जब ये ठंडा हो जाए ना तो इसे छानकर इसका पानी अलग कर लीजिए। अब इस पानी में एक नींबू का रस डालकर अच्छी तरह से मिला लीजिए। दोस्तों, आपका एक बेहतरीन हर्बल शैम्पू तैयार है। आप इसे एक बॉटल में भरकर रख लीजिए और जब भी बाल धोने हो ना आपको तो इस शैम्पू का ही इस्तेमाल कीजिए। यह शैम्पू बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है।
इसे आसानी से आप घर पर बना सकते हैं दोस्तों। इसमें बाज़ार में मिलने वाले शैम्पू की तरह तेज़ और हानिकारक केमिकल्स नहीं होते हैं, इसीलिए ये होममेड शैम्पू ना सिर्फ आपके बालों और सर की त्वचा के लिए अच्छा होता है, बल्कि आपके संपूर्ण स्वास्थ्य को भी नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। तो आप इसे घर पर ज़रूर से ज़रूर बनाकर देखिए। ओके फ्रेंड्स, तो दोस्तों आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।